सो थोड़ी देर पहले ना Chengiz फिल्म के ट्रेलर को रिलीज करा गया हुआ था। हिंदी ट्रेलर की मैं बात कर रहा हूँ। हिंदी वाले दर्शक ये जो हिंदी ट्रेलर को ना भर भर के प्यार दे रहे हैं, मतलब जो भी लोग इस फिल्म के ट्रेलर को देख रहे हैं वो जीत सर के फैन हो जा रहे हैं। ये कहना गलत नहीं होगा कि ये फिल्म ना रिलीज होने से पहले ही ब्लॉकबस्टर हो गई, क्योंकि अल्टरनेटली क्या मांगता है कि पब्लिक लोग खुश है या नहीं है। तो यहाँ Chengiz फिल्म के ट्रेलर को देखने के बाद पब्लिक खुश नहीं है, पब्लिक डांस कर रहे हैं। क्योंकि मेरे पास में कुछ भाई लोग का मैसेज आया है कि संजू तुमने जो फिल्म के ट्रेलर को बताया हुआ था भाई वो ट्रेलर तो काफी ज्यादा धांसू है यार। मतलब ये ट्रेलर को देखने के बाद मैं तो भाई इस फिल्म को देखने जाऊंगा, बेशक इसके सामने भाई किसी के भाई किसी के जान में सलमान खान का फिल्म है, बट फिर भी मैं ये Chengiz फिल्म को देखने जाऊंगा। इससे बड़ा चीज किसी एक रीजनल एक्टर के लिए हो ही नहीं सकता है यार कि नॉर्थ साइड के पब्लिक जो लोग भाई जीत सर को जानते तक नहीं है वो लोग का इस टाइप से भाई मैसेज आ रहा है, वो लोग इस टाइप से इस फिल्म को लेके भाई एक्साइटेड है देखने के लिए। तो इससे पता चल रहा है ट्रेलर के आने के बाद हिंदी बेल्ट में थोड़ा बहुत सुगबुगाहट तो स्टार्ट हो गया है। आगे हम लोग और भी सारी चीज़ों पर बात करेंगे, तो इसलिए भाई इस वीडियो को प्रॉपर तुमने लास्ट तक देखना, क्योंकि ये वीडियो होने वाली है काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग। और अभी तक जो भी लोग चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया हो तो प्लीज मेरा भाई चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। सो बैक टू पॉइंट, आते अपने जीत सर की Chengiz फिल्म पे। तो अभी थोड़ी देर पहले मैं जीत सर का ना ये लॉन्च इवेंट वाला वीडियो को देख रहा था। जीत सर क्या स्टाइलिश लग रहा है वे, मतलब उनको जो एंट्री वाला जो सीन था, कार में आ रहे हैं प्रॉपर एकदम धूम धड़ाका हो रहा है, फिर भाई स्टेज पे आते हैं और जो उनका लुक भी था काफी सही है। डेनिम का जैकेट पहना है, ऊपर भी डेनिम के नीचे पैंट भी पहना हुआ था, और प्रॉपर पीछे भाई Chengiz वाला उनका पोस्टर था जो देखने में काफी ज्यादा कूल लग रहा था भाई। और हीरोइन के साथ भी काफी एकदम तगड़ा तगड़ा वो पोज दे रहे थे। इसके अलावा उन्होंने बहुत अच्छा अच्छा चीजें बोला है भाई, मतलब अपने ये फिल्म को लेके, बंगाली फिल्म को लेके। उनका कहने का मतलब ये था कि मैं अपने बंगाली सिनेमा को ना अच्छे लेवल पर रिप्रेजेंट करना चाहता हूँ। देखो भाई ऐसे जो एक्टर लोग होते हैं ना, जो लोग अपने इंडस्ट्रीज को लेकर सोचते हैं, वो लोग का विजन अलग होता है। और जीत बाबा का जब भी मैं ये सब सारी चीजें सुन रहा था, ऐसा लग रहा था कि ये भी अपने इंडस्ट्रीज के लिए ना काफी ज्यादा पैशनेट है। मतलब ये भी चाहते हैं कि इनके भी इंडस्ट्री से ना बहुत बड़ी बड़ी फिल्में आए, इसके अलावा लोग इनके फिल्मों को लेके बातें करें। ये चीजों में ना मुझे ऐसा लगता है ना कि शायद जीत सर ना कामयाब होते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। क्योंकि अगर तुम लोग को याद होगा जब ये Chengiz का टीजर आया हुआ था तब वहां की पब्लिक मीन्स वेस्ट बंगाल की पब्लिक भाई इतने ज्यादा लोगों के पास मैसेजेस कर रही थी। हम जैसे जितने भी यूट्यूबर्स लोग हैं वो लोगों के पास मैसेजेस कर रही थी। एक बंगाली इंडस्ट्री से Chengiz करके एक फिल्म का टीजर आया है, प्लीज इस पर बातें करो, इस पर अपना ओपिनियन दो, इसका रिव्यू करो। इसके बाद इस फिल्म के ट्रेलर को लेकर उन लोगों ने ही हाइप क्रिएट करा है। Then उसके बाद ये फिल्म का हिंदी वाला टीजर आता है, then उसके बाद गाने आते हैं हिंदी में, गाने को भी अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है, इसके हिंदी वाला टीजर को भी काफी अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है। इसके साथ साथ ये फिल्म का जब ये ट्रेलर आता है, इसको भाई हिंदी बेल्ट वाले दर्शक काफी ज्यादा पसंद कर रहे हैं यार। और मुझे पता नहीं ऐसा लग रहा है कि ये फिल्म ना किसी के भाई किसी के जान को ना काफी तगड़ा वाला टक्कर दे सकती है। अगर इस फिल्म के डायरेक्टर, जो Chengiz के जो डायरेक्टर है ना, अगर ये स्टोरी को अच्छा तरीके से प्रेजेंट कर दिए होंगे ना भाई, मैं सच बोल रहा हूँ, ये फिल्म काफी अच्छा खासा टक्कर देता हुआ दिखाई देगा किसी के भाई किसी के जान को। क्योंकि अभी किसी के भाई किसी के जान का ना उतना बज नहीं है। इनफैक्ट जब ये फिल्म रिलीज होगा तो थोड़ा बहुत ये फिल्म बज बनाएगा, बट इसके बज के साथ ना जो सलमान खान की फिल्म है किसी के भाई किसी के जान, इसके बज के साथ ना इसको लेके भी लोग बातें करेंगे, Chengiz को लेके भी बातें करेंगे और पब्लिक के दिमाग में ये जो फिल्म ना और ज्यादा बैठते जाएगा। एक तो भाई इस फिल्म का ट्रेलर अच्छा लगा है पब्लिक को, और दूसरा इस फिल्म का जो एक्टर है उनका स्पीच लोगों को काफी ज्यादा पसंद आया है। एक बार तुम लोग जाके लॉन्च इवेंट को देखना, जिस तरीके से जीत सर अपने सारी चीजों को लेकर बातें कर रहे हैं, अपने इंडस्ट्रीज को लेकर बातें कर रहे हैं, अपने फिल्म को लेकर बातें कर रहे हैं, काफी ज्यादा कॉन्फिडेंट दिखाई दे रहे हैं। और ये चीजों को जो भी प्रेस वाले लोग हैं वो लोग काफी ज्यादा सपोर्ट कर रहे थे। सो आधा तो खेल यहाँ जीत सर ने तो ऐसे भी जीत लिया हुआ है, आधा खेल बचा हुआ है कि इनकी फिल्म बस आके बॉक्स ऑफिस पे अच्छा खासा कमाई करके जाए। और मुझे ऐसा लगता है भाई कमाई करके जाएगी यार, क्योंकि अभी के टाइम में सिर्फ कंटेंट बोलता है। आप कितने बड़े स्टार हो, कहाँ के स्टार हो, कोई मैटर नहीं करता है यार। हाँ, पहला दिन थोड़ा बहुत ओपनिंग ले लेगा, बाकी उसके बाद अगर आपके फिल्म में कंटेंट है तभी वो कंटेंट ही खींचेगा आपके फिल्म को, बाकी कोई स्टार का स्टारडम घंटा कुछ नहीं खींचने वाला है। सो यहाँ ट्रेलर भाई इंप्रेस कर रहा है, इस बात से हम डिनाई नहीं कर सकते, चाहे ट्रेलर के पीछे के बीजीएम हो जाए तो, इनफैक्ट इसका फाइट सीक्वेंस हो जाए तो, और जो सिनेमेटोग्राफी है वो भी सही है, कलर टोन भी सही है ट्रेलर का यार। अब क्या चाहिए बस यार, जितने भी हमारे नॉर्थ साइड के लोग हैं, मैं वो लोग से एक ही चीज़ बोलना चाहता हूँ, जो भी भाई लोग अभी तक इस फिल्म का ट्रेलर को नहीं देखे हो तो प्लीज़ मेरा भाई इस फिल्म के जाकर ट्रेलर को देखो, प्रॉमिस बोल रहा हूँ, जब भी तुम देखोगे ना तुम्हें मजा जरूर आएगा देखने में। और इसके अलावा जितने भी हमारे वेस्ट बंगाल के भाई लोग हैं, उन सब अभी से ही भाई सपोर्ट में और पूरा जीतो तरीका ऐसे लग जाओ, जब तक यह फिल्म को ब्लॉकबस्टर ना बना दे तब तक रुकना नहीं है। और ऐसा सुनने में आ रहा है पिछले 8-9 साल से ना जीत बाबा, जीत सर की जो फिल्में आ रही है वो ईद पे आती है और वहाँ के लोग मीन्स वेस्ट बंगाल के लोग ना इनको ईदी बहुत प्यार से देते हैं। ये चीज़ों को ना हम सबको चेंज करना है। सिर्फ वेस्ट बंगाल के ही लोग क्यों इनको ईदी देंगे भाई, हम लोग क्यों नहीं दे सकते हैं? हम लोग कोई गुनाह थोड़ी ना किया है यार, हम लोग भी ईदी देना चाहते हैं भाई। हम लोग 21 अप्रैल को जरूर ईदी देंगे, इसके साथ साथ सलमान खान को भी ईदी मिलेगा यार। दोनों भाई, एक इधर से जीत सर, इधर से अपने सलमान खान, दोनों को भाई प्यार से ईदी दो, दोनों फिल्म को ब्लॉकबस्टर बनाओ, मैं तो यही चाहता हूँ। बाकी तुम लोग बताओ तुम लोग इस पे क्या कहना है और तुम लोग कितना ज़्यादा एक्साइटेड हो इस फिल्म को लेके। और यार सच में हिंदी बेल्ट के जो दर्शक लोग हैं वो लोगों का काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स देखने को मिल रहा है इस फिल्म को लेके। अगर ये फिल्म को थोड़ा और प्रमोशन करे ना जीत सर, तो भाई भौकाल मचा सकती है फिल्म। तो चलो इस वीडियो में बस इतना ही। इसके अलावा कोई भी अपडेट निकल के आती है Chengiz फिल्म को लेके तो मैं तुम लोग को इन्फॉर्म कर दूंगा। तब तक के लिए तुम लोग बताओ तुम लोग इस पे क्या कहना है। इसके अलावा ये वीडियो तुम सबको जरा भी पसंद आया है प्लीज वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, और अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया हो तो प्लीज मेरे भाई चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। और चलो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए मचाते रहो।